Welcome to Chemistry Academy students. आज की वीडियो में पढ़ेंगे what is order of reaction, उसके बाद पढ़ेंगे zero order reaction, first order reaction, second order reaction and third order reaction. कोई भी जो रेट लॉ इक्वेशन होती है, यानी कि कोई भी जो रिएक्शन हो रहा होता है, जैसे फर्ज करते हैं ए और बी, इन दोनों के मिलने से हमारे पास एक सी प्रोडक्ट बनी है, तो इसका जो रेट लॉ होता है, रेट लॉ इक्वेशन जो होती है वो किसके बराबर होती है जी, ए की कंसंट्रेशन और इसी तरह बी की कंसंट्रेशन की। ठीक हो गया, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। तो जितने इसके मोल्स हो गए तो उसको हम लोग एज अ पावर लिख देते हैं, जैसे कि यहाँ पे ए की पावर टू है और बी की पावर वन है, एक मोल है। तो ऑर्डर क्या होता है, ऑर्डर होता है इन दोनों जो एक्सपोनेंट है ना, उन दोनों को आपने प्लस कर देना है, तो थ्री ऑर्डर मतलब Third Order Reaction होगा। अब जीरो ऑर्डर रिएक्शन कौन सा होता है, एस जीरो मतलब कि कंसंट्रेशन पे डिपेंडेंट ही नहीं है। ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन होता है जो कि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता। बस यहाँ पे आप लोगों को एक बताता हूँ कि फ़र्ज़ करते हैं आपके पास एक रिएक्टेंट ए है, वो आगे प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया। अब हमने रेट लॉ इक्वेशन लिखनी है, उसकी रेट लॉ इक्वेशन आएगी K into concentration of A power zero, ठीक है। और यहाँ पर वो कह रहा है कि zero sign indicate no change in concentration, जहाँ जो ए के कंसंट्रेशन के ऊपर जीरो लिखा है ये इस चीज़ को शो कर रहा है कि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन जो है ना वो चेंज नहीं हो रही। तो इसलिए किसी भी चीज़ की पावर जीरो बराबर होता है वन के, तो इसलिए रेट बराबर आ जाएगा के के। मसलन इसके एग्जांपल देखिए, फिर आप लोगों का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। फर्ज करते हैं एच टू और सी एल टू का जब रिएक्शन करवाते हैं तो अगर हम डार्कनेस में करवाते हैं, सनलाइट की मौजूदगी में नहीं करवाते हैं, तो इसका मतलब नो रिएक्शन है। ठीक हो गया। अब अगर वही रिएक्शन हम करवाते हैं सनलाइट की मौजूदगी में तो रिएक्शन हो रहा है। इस केस में भी ऊपर वाले क्वेश्चन रिएक्शन नंबर वन में और रिएक्शन नंबर टू की बात करें तो ऊपर वाले रिएक्शन में भी जो है, जो रिएक्शन है वो इसकी कंसंट्रेशन पे नहीं डिपेंड कर रहा है, बल्कि वो डार्कनेस और लाइट पे डिपेंड कर रहा है। इस केस में भी डिपेंड नहीं कर रहा, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं कर रहा है। चाहे आप लोग दो मोल्स ले लें, पाँच मोल ले लें, दस मोल ले लें, जितनी मर्जी रिएक्टेंट की अमाउंट ले लें, कंसंट्रेशन ले लें, उसका रिएक्शन पे कोई अफेक्ट नहीं होगा। अफेक्ट होना है तो सिर्फ और सिर्फ सनलाइट का होगा। ठीक हो गया, समझा कि सब स्टूडेंट्स को। इसी तरह हमारे पास अमोनिया है, अमोनिया जब ब्रेक होता है तो वो एन टू और थ्री एच टू में चेंज हो जाता है in the presence of platinum. तो इसी तरह इस रिएक्शन का जो रेट है वो अमोनिया की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता। तो जब कंसंट्रेशन पे डिपेंड ना करता हो, इसकी कंसंट्रेशन चेंज ना हो रही हो, तो इस किस्म के रिएक्शन बोलते हैं जीरो ऑर्डर रिएक्शन। उसके बाद बात करते हैं हम लोग First Order Reaction की। इसमें क्या होगा, इसमें आपके पास जो रिएक्टेंट होंगे ना, फर्ज करते हैं एक रिएक्टेंट ये है, एक रिएक्टेंट ये है, तो फर्स्ट ऑर्डर का मतलब है कि जो रिएक्शन है ना वो या तो इसके कंसंट्रेशन पे डिपेंडेंट है या फिर इसकी कंसंट्रेशन पे डिपेंडेंट है।
अब ऑर्डर क्या हमारे पास ऑर्डर आएगा, उसमें वन आएगा, मतलब कि इसकी जैसे रेट और बराबर हम लोग लिखेंगे जी सिर्फ ए की कंसंट्रेशन पे डिपेंडेंट है, इसकी पावर वन है तो इसको हम ऑर्डर कह देंगे। अब यहाँ पर एक एग्जांपल लिखे है to N two O five, जब ये ब्रेक होता है तो उसके बाद एन टू ओ फोर बनता है, साथ में ऑक्सीजन बनते हैं। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो देखने में तो दो मोल्स हैं इसके, तो इसलिए जो ऑर्डर होना चाहिए, ये देखें रेट होना चाहिए वो बराबर है जी के into N two O five है, लेकिन यहाँ पर इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि वन लिखा हुआ है। वन क्यों लिखा, हालांकि मोल तो दो हैं, तो यहाँ पर टू आना चाहिए, लेकिन ये जो आपके सामने रिएक्शन लिखा हुआ है ये कंप्लीट रिएक्शन लिखा है, फाइनल रिजल्ट लिखा है, जबकि रिएक्शन जो होता है ये असल में टू स्टेप में कंप्लीट होता है। पहले स्टेप में क्या होता है कि एक मोल जो है ना एन टू ओ फाइव का वो ब्रेक होता है एन टू ओ फोर में, साथ में एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल एटम बनते हैं, फिर वो दोनों आपस में मिलते हैं तो उसके बाद एन टू ओ फोर बनता है, साथ में ओ टू बनता है, यानी कि आपके पास इस स्टेप में रिएक्शन कंप्लीट होगा। अब पहला स्टेप जो है वो स्लो स्टेप है, दूसरा है फास्ट स्टेप। तो जो रिएक्शन का जो रेट होता है वो स्लो स्टेप पे डिपेंड करता है, तो इसमें आप देख सकते हैं एक ही मोल है हमारे पास, तो इसलिए इसका ऑर्डर भी हमारे पास वन ही होगा। कहने का मतलब ये है कि आप लोग डायरेक्ट इक्वेशन देखकर ऑर्डर नहीं बता सकते। उसके बाद बात करते हैं हम लोग Second Order Reaction की। इसमें क्या होगा, इसमें जो ऑर्डर होगा यानी कि रेट होगा, जो रिएक्शन होगा वो डिपेंडेंट करेगा दो मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन पे, ए और बी की। इनके मिलने से सी और डी बन गया, तो इन दोनों के कंसंट्रेशन पे डिपेंडेंट होता है ये वाला रिएक्शन। इसकी पावर वन, इसकी पावर वन, यानी कि टू ऑर्डर होगा। जैसे कि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे पास जो एग्जाम्पल है वो है जी एच टू और आई टू के, इन दोनों के मिलने से हमारे पास क्या बनता है, एक टू एच आई का मॉलिक्यूल बनता है। तो इसमें जो रिएक्शन है ना वो दोनों के कंसंट्रेशन पे डिपेंड कर रहा है, एच टू की कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड कर रहा है और आई टू की कंसंट्रेशन पे डिपेंड कर रहा है। तो इसलिए इसकी पावर वन है, इसकी पावर भी वन है, क्योंकि शुरू पे वन वन लिखा है इसे, तो वन प्लस वन टू क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो इसलिए ये वाला रिएक्शन होगा Second Order Reaction होगा। आगे N O plus O three के केस में भी इसी तरह एन ओ पे भी डिपेंडेंट है रिएक्शन और ओ थ्री पे भी डिपेंडेंट है, तो इसलिए इसकी पावर वन आ जाएगी और इसकी पावर भी वन है, तो ऑर्डर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। इस किस्म के रिएक्शन को बोलते हैं Second Order Reaction, जिसमें रिएक्शन का जो रेट है ना वो दो मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन पे डिपेंडेंट हो। उसके बाद हमारे पास आता है third order reaction. Third order reaction में क्या होगा कि इसमें तीन पे डिपेंडेंट होगा, यानी कि तीन मोल्स होंगे उसके, तो आपके पास ऑर्डर आ जाएगा, थर्ड ऑर्डर आ जाएगा। अब इसकी एग्जांपल देखें, इसके एग्जांपल में two F E C L three जो है ना वो पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्शन कर रहा है। देखने में अगर देखा जाए तो ये वाला रिएक्शन जो है ना दोनों पे डिपेंडेंट है, तो अ-, असल में होना तो इस तरह चाहिए F E C L three की पावर आ जाए जी टू आ जाए, साथ में के आई की पावर आ जाए जी सिक्स आ जाए, तो ये सिक्स प्लस टू मतलब एट आंसर आना चाहिए। लेकिन ये रिएक्शन आपके पास जो लिखा है ये फाइनल रिएक्शन, मैंने पहले भी बताया कि रिएक्शन इस तरह नहीं है। रिएक्शन जो कंप्लीट होता है ना वो देखें, पहला स्लो स्टेप होता है, दूसरा फास्ट स्टेप होता है। फर्स्ट स्टेप में क्या होता है कि F E C L three साथ में टू मोल्स हैं किसके, पोटेशियम आयोडाइड के, तो रेट बराबर होगा हमारे पास F E C L three की कंसनट्रेशन पे साथ में के आई की कंसंट्रेशन पे। अब इसकी पावर तो वन है, लेकिन इसकी पावर क्या है? टू। तो देखिए वन प्लस टू क्या आ गया? थ्री आ गया, तो इसलिए ये वाला रिएक्शन होगा Third Order Reaction. तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है आप लोगों को थोड़ी बहुत तो समझ ज़रूर आई होगी इंशाल्लाह। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक।